अनीस ने भार सरकार में नौकरी के लिए अरजी दी है उन्हें नौकरी के लिए आविदन के पर के लिए रट सी गई है सरकारी नौकरी पाने के लिए अनीस की ये सात्वी कोशिस है मुकाबला बहुत काटे का रहता है एक एक पद के लिए हजारों अर्जियां दी जाती है इस बार तो रेलवे में नौकरी हासिल करने के लिए अनिस का मुकाबला अपनी पत्नी से भी होगा रेलवे की ये नौक्रियां बहुत ही निचले दरजे की हैं फिर भी इसके लिए सेक्डों लोग अपलाई करेंगे अनिस ने पिछली बार जिन सरकारी नौक्रियों के लिए अरजी दी थी उनका भी यही हाल था अनिस को इसका कोई सिक्वा नहीं है पिछली बार उन्हेंने सरकारी टीचर के लिए अरजी दी इससे पहले वन विभाग में गाड के लिए अनिस ने अपलाई किया था दोनों ही बार उनके हाथ नाकामी आई अनिस बताते हैं कि वन विभाग में सुरच्छा गाल के लिए वो फिजिकल टेस्ट पास नहीं कर पाए थे अब बात यहाँ पर यह है कि सरकारी नौकरी भले ही भूसे के धेर में सुई खोजने का समान है फिर भी सरकारी नौकरीयों की भारी मांगे सरकारी नौकरियों के बारे में कई मिथक हैं जो इस कारण के जिम्मेदार हैं हाली में महाराष्ट और उत्तरपरदेश सरकार ने कूलियों और सफाई कर्मचारी नौकरियों के लिए जिन candidates का application रिसीब किया उन्होंने graduation और PhD की हुई थी सरकारी नौकरी पाने का क्रेज इतना अधिक हो गया है कि योगी उम्मिद्वार उन नौकरीयों के लिए आविदन करने से नहीं हिज़की जा रहा है जिन के लिए metric योगी तक की भी आवज़कता नहीं है अब सवाल यह है कि इस सनक के पीछे का कारण क्या है आज के हम इस वीडियो में भारत में सरकारी नौकरीयों के बारे में जो मिथक हैं और उनकी जो वास्तु इकताय हैं उनके बारे में चर्चा करेंगे सबसे पहला मिथक है कि सरकारी नौकरी का जो टाइमिंग होता है वो सुबह 9 पजे से सामके 5 बेज तक का होता है यह सरकारी नौकरी के बारे में सबसे बड़ा मिथक है 90's के दसक मैं ऐसा हुआ करता था पर अगर अभी आप उच अधिकारियों की बात करें जैसे कि IAS, IPS तो उनका जो दिन का जो काम होता है एक दिन का वो 10 से 12 गंडे का होता है यहां तक कि आज कल बैंकिंग छेतर में भी नियूंतम कारी समय सुबह 10 बजे से रात के 8 बजे तक का है जो कि यदि आप उच पद पर हैं तो इससे भी अधिक हो सकता है दूसरा जो मिथक है वो है कि इनकी जो सैलरी होती है वो काफी हाई होती है और इसमें बेनिफिट्स बहुत जादा होते हैं और निश्ची दूर्प से सबसे कम नहीं है उधारण के लिए पॉस्ट मेन या फिर मेलमेन की इस्थिति के लिए या फिर उसके पोजिशन के लिए डाग विवाग जो है वो हेल्थ फैसिलेटिस प्रोवाइड करती है उसके लावा मातरी तुलाव देती है और साथ में 20,000 तक का वेतन भी होता है पर अगर हम जॉब लगने के कुछ साल बाद किस्तिती देखें तो सरकारी संगठोनों में वेतन केवल परवेस अस्तर पर ही आकर सक होता है जैसे जैसे वर्स बीटते हैं एक सरकारी करमचारी जितना कमाता है और जो लाव पराप्त करता है वह उसके नीजी समकच को मिलने वाले लाव से बहुत कम होता है इसके मैं आपको दो कारण बताता हूँ कि सरकारी नौकरी उच अस्तर पर जो होती है वो आपकी ग्रोध को कम कैसे कर देती है एक नीजी कंपनी में काम करने वाला एक वैक्ती जो सक्छम है जो उस कंपनी में 15 साल तक काम किया है तो उस 15 साल के भीतर वो उस कंपनी का ABP बन सकता है या फिर VP बन सकता है वहीं अगर एक सरकारी कर्मचारी 15 वर्सों तक वो काम कर रहा है तो वो वरिस्ट लिपिक बन सकता है या फिर अधिक्चक बन सकता है अगर वो बहुत योग्य है जब वो हर एक्जाम किलियर करते जाएगा तब उसकी ग्रोथ होती जाती है वरन्ना वो जिस पोजिशन पे जोईन गरता है सरकारी नौकरी वो उसी पोजिशन पे आज जीवान रह जाता है जो एक नीजी संगठन में एक कर्मचारी कमाई कर सिर्फ एक तिहाई कमाता है इसलिए जो सरकारी नौकरी आज आकरसक बेतन दे रही है वो अगले 10 से 15 सालों में एक देंदारी बन जाती है सक्षम कर्मचारी निरास हो जाते हैं जब उनकी योगिता को मानियता नहीं दी जाती है और विदिवत पुरुस्क्रित नहीं किया जाता है नीजी शेतर में करियर शुरुआती चर्णों में कठीन हो सकता है लेकिन समय के साथ यह उन लोगों के लिए अच्छा पुरुस्कार अरजित करता है जो इसके लाइक है यहां पर आपको तरक्की करने के लिए 15 साल वेट करने के जुरत नहीं है आप अपने परफॉमेंस के बेसिस पे हर साल ग्रोथ पा सकते हैं जैसा कि बिजनस स्टैंडर्स ने हल ही में बताया है कि निप्टी कंपनी के एक निदेशक का आउसत वेतन नौकर रुपे होता है यह अधीक हो सकता है लेकिन वास्तविक है जबकि एक सरकारी कर्मचारी का जो आउसत वेतन होता है वो 5,90,000 रुपे का होता है मितक नमबर 3 अस्थाई भरती होती है एक बार जौब लग गई उसके बाद पिर वो आजिवन रहती है पर अब सरकारी नौकरियां अस्थाई नहीं है सरकार एक विसिस्ट परियोजना के लिए आवस्यक मानो संसाधन के अधार पर लोगों को हायर करती है फिर जैसे वो परियोजना खतम हो जाती है जिसे हम contractual basis पर कहते हैं उसके बाद फिर जो भी वो मानोस अंसादन इस्तमाल कर रहे होते हैं उनका इस्तमालों बंद कर देते हैं चौता कारण है कि यहाँ पर फैरिंग नहीं होती मतलब कि वो आपको रैंडमली काम से निकाल नहीं सकते सरकार अच्छा परदर्सन नहीं करने वालों से निपड़ने के लिए सुविचारित नीतियों पर काम कर रही है उन्होंने गैर कालाकारों को मतलब कि जो अच्छा परफोमेंस नहीं करते हैं उनके लिए दरवाजे बंद करना सुरू कर दिये वास्तों में कैविनेट सचीव परदीब कुमार सीना के निर्देशों के बाद जिन्होंने परदर्सन नहीं करने वाले अधिकारियों की समिक्चा की मांग की थी कार्मिक और फरसिच्छन विभाग ने काम नहीं करने वाले और संदिग्ध इमानदारी वाले अधिकारियों से निपटने के लिए पहले ही विश्तरित दिसा निर्देश चारी कर दिये हैं इसका मतलब है कि अब सरकारी कर्मचारी अपने करतवियों का विदिवत पालन नहीं कर रहे हैं दुरवयवार कर रहे हैं और लापाराही से काम कर रहे हैं अब वे अपनी नौकरी पर नहीं रह सकते हैं पांचों मितक है कि सरकारी नौकरीयों में मिटिंग्स को गंभीरता से नहीं लिया जाता यह सरकारी नौकरीयों के बारे में आम मितकों में से एक है कि कोई गंभीर बैठक नहीं होती सरकारी नौकरी में हलाकि अधिकांस अधिकारियों के पास उपस्थित लोगों और प्रस्तूतियों का विबरन प्राप्त करने के लिए एक दिन पहले उनके करमचारी हमें फोन करते हैं इससे अधिकांस बैठके समय पर सुरू होने में मदद मिलती है छटों में तक जो वो है कि विकेंड्स ओफ होते हैं सरकारी नौकरियों में हम अभी जानते हैं कि आजकल जो प्राइवेट कंपनियस भी होती हैं उनमें भी विकेंड्स ओफ होते हैं लेकिन सरकारी नकुरियों के साथ चीज़े समान नहीं है, सरकार में कई अधिकारी और निर्वाचित पर्तिनिधी सुक्रुवार को रात आट बजे, सनिवार को सुबह नौ बजे और रविवार को साम चार बजे मेटिंग्स करते हैं, इसके लावा अगर आप एक I.S. ओफिस सरकारी नकुरी के बारे में एक और मिधा किया है कि आपकी राई तब तक माइने नहीं रखती जब तक आप अनुगवी नहीं हो जाते, और आपके बाल सफेद नहीं हो जाते, मतलब कि आप पे वर्कलोड नहीं होगा, सिर्फ उन्हीं से ही राई मांगी जाएगी जो पुर करते हैं, और अगर आपने बढ़ चड़ कर हिस्सा नहीं लिया तो इससे आपकी परफॉर्मिंस में परभाव पड़ता है, आठवा मिथक है, सम्मान, अगर आपके पास सरकारी नौकरी है, तभी लोग आपका सम्मान करेंगे, अन्यथा नहीं करेंगे, तो इस पर मैं कहना चाँगा कि हर काम की गरिमा होती है, इससे कोई फरक नहीं पड़ता कि आप किसी नीजी कमपनी में काम कर रहे हैं या पिर सरकारी कमपनी में, या फिर आप खुद के लिए काम कर रहे हैं, नौकरी है, तो इजज़त मिलेगी, इसके लावा, आपका सम्मान इस बात से मतलब नहीं बनता, याद रखें, बात नौकरी पाने की नहीं है, बात हमेशा सही नौकरी पाने की है, आज के वीडियो के लिए इतना ही, और अगर आपको किसी खास टॉपिक पे वीडियो चाहिए, तो हमें कमेंट करें, हम उस पर जरूर वीडियो बना के लाएंगे, और अपनी राए इस टॉपिक पे हमें जरूर दे, and if you like this video, then share this video and subscribe the channel, see you.